અને સૌથી પહેલાં હું આમંત્રણ આપવા માગું છું Abhishekjain, director of film કેવી રીતે જઈશ, બે યાર, હમ દો હમારે દો. આ ફિલ્મો એમને ડિરેક્ટ કરી છે અને એની સાથે સાથે એક ફિલ્મ મેકર તરીકે એડવર્ટાઇઝિંગ એજન્સી પણ ચલાવી રહ્યા છે અને લગભગ બસોથી વધારે બ્રાન્ડ્સને ટેકલ કરી રહ્યા છે. બસોથી વધારે બ્રાન્ડ્સ માટે એડવર્ટાઇઝિંગ ક્રિએટ કરવાનું કામ અભિષેકભાઈ કરી રહ્યા છે. વેલકમ અભિષેક. હવે થોડી મારી ધડકનો પણ આમ વધી રહી છે, તો યસ I નો. सो अब मैं बुला चा, बुलाना चाहता हूँ Prasoon जी, PrasoonJoshi जी को। अब मैं स्वागत करना चाहता हूँ उनका, जिसका पहला परिचय मुझे कवि के रूप में हुआ था, जो हमारे देश के उम्दा screenwriter है, एक उम्दा व्यक्तित्व, और वह खुद को पहाड़ों की संतान बुलाते हैं। इनके बारे में एक बात आप, आप में से शायद बहुत कम लोगों को पता होगा कि Prasoon Joshi बहुत अच्छे सिंगर भी है। यस, और साथ ही मैकन एजेंसी जो कि एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री की महारथी है, वहाँ हजारों क्रिएटिव फोर्स के फोर्स को लीड करता है। मैकन के CEO है। कैंस में हो रहे टाइटेनियम अवार्ड्स के साउथ एशियन और एकमात्र भारतीय जूरी के हेड है, और हमारे देश के सीबीएफसी बोर्ड के Chairman. और जो बात आप सब सुनना चाहते हैं, हमारे देश के हाईली पेड lyricist गीतकार है। यस, आ, एक गीतकार की ओर से गीतकार को बुलाना चाहे तो कैसे बुलाते हैं? मैं सर, आ, आपकी इजाज़त हो तो। जो खलबली मचाते हैं, मसक्कली उड़ाते हैं, जो रास्ते पे मिल्खा सिंह भागते हैं, उस जगह जमीन पर सितारों को बुलाते हैं, नचाते हैं, तो तालियों की गूंज से समा जरा सा बांध लो, प्रसून जी को आज हम ये मंच पे बुलाते हैं। Welcome sir.
Good evening. GLFના મંચની આ જ મજા છે કે મારા જેવો એક નાનો કલાકાર આવડા મોટા કલાકાર, આવડી મોટી હસ્તી સાથે વાર્તાલાપ કરવાની ઓપોર્ચ્યુનિટી લઈ શકે છે અને આપના સુધી એમની વાત અમે પહોંચાડી શકીએ. First of all, thank you so much for coming here sir, thank you so much for gracing us with your presence.
Thank you, thank you for inviting me. बहुत बहुत पहले आप सबको प्रणाम यहाँ आने के लिए। बहुत बहुत, अ, मैं कल आया, ये फेस्टिवल की शुरुआत देखी, बहुत ही सुंदर है और गुजराती भाषा जो है वो अमृत की तरह कानों में घुल रही है।
सर, अभी तो क्या दिवाली का और वैकेशन का सीज़न चल रहा था, आप देखेंगे पहाड़ों पे जो भीड़ और गश्त लगी रहती है, ट्रैफिक जो लगा रहता है वो गुजरातियों का मैक्सिमम लगा रहता है।
जी।
और हम लोग क्या है कि जब कोई ब्रेक चाहिए, जब कुछ सोचना होता है, जब कुछ आत्मचिंतन करना होता है, विचार विमर्श करने होते हैं, whenever we want to internalize, हम पहाड़ों पे चले जाते हैं। आप तो पहाड़ों से आते हैं, हमें we want to start at a note, आप जहाँ से आते हैं उस जगह की खुशबू इस कमरे में ज़रा फैले और वहाँ से हम आपकी जो इंस्पिरेशन रही है आपकी जन्मभूमि, उसके बारे में बात शुरू करें। How it has helped you navigate your life and your career, और जिस मिट्टी से आप जुड़े हुए हैं, जिस तरह की महक आप अपने शब्दों में, अपने लिरिक्स से लोगों तक उस मिट्टी की महक पहुंचाते हैं, उसके बारे में हम जानना चाहेंगे।
पहले तो मैं कल शाम को सोच रहा था कि मैं क्यों आया हूँ यहाँ पर, तो मैं उसके लिए कुछ लाइनें मैं आपको बताता हूँ कि शुद्ध समर्पित श्रोताओं को गीत सुनाने आया हूँ। शुद्ध समर्पित श्रोताओं को गीत सुनाने आया हूँ, अपनी रचनाओं को लेकर तीर्थ कराने आया हूँ। कई छंद हैं नए पुराने जो मन में हैं गूंज रहे, कई छंद हैं नए पुराने जो मन में हैं गूंज रहे, कई शब्द हैं आतुर होकर नए अर्थ हैं ढूंढ रहे, कविताओं से वही पुरानी प्रीत कराने आया हूँ, शुद्ध समर्पित श्रोताओं को गीत सुनाने आया हूँ। अब क्या हो रहा है जिंदगी में कि स्विमिंग पूल में झील खो गई, स्विमिंग पूल में झील खो गई, चमक में वो कंदील खो गई। स्विमिंग पूल में झील खो गई, चमक में वो कंदील खो गई, मिट्टी के वो दिए कहाँ हैं, जिंदा हैं पर जिए कहाँ हैं। मिट्टी के वो दिए कहाँ हैं, जिंदा हैं पर जिए कहाँ हैं। अपनी गैया हरियाली में आज चराने आया हूँ, अपनी गैया हरियाली में आज चराने आया हूँ, शुद्ध समर्पित श्रोताओं को गीत सुनाने आया हूँ, अपनी रचनाओं को लेकर तीर्थ कराने आया हूँ। तो आपने उत्तराखंड का जिक्र किया। देखिए, जैसे मुझे कल भी लग रहा था कि गुजराती भाषा में का जब मैं अनुगूंज सुन रहा था, मेरी भी पहली भाषा कुमाऊनी भाषा है, मैंने घर में वही सुनी। हिंदी उसके बाद आती है और फिर अंग्रेज़ी आ जाती है।
कई साल मैं उनको अभी कह रहा था कुछ समय पहले कि कई वर्ष हम लोगों के इस देश में अपनी भाषा से दामन छुड़ाने में लगते हैं। हम इस बात को स्वीकार ही नहीं करना चाहते कि हमारी मातृभाषा क्या है, उसमें बोलने से कतराते हैं। और ये बड़ी सोचनीय स्थिति है। इसमें मैं यहाँ पर बैठे लोगों को दोष नहीं दे रहा हूँ, स्वयं को भी दोष नहीं दे रहा हूँ, इन्हें भी नहीं दे रहा हूँ। हमारे पास चारा नहीं रह जाता कुछ। लेकिन एक चीज़ मुझे जो समझ में आई थी, it is not possible that I wouldn't have learned English and not gone into a world of multinationals and advertising and everything. It's not possible. पर ये हिंदी, अंग्रेजी और भाषाओं का भेद क्या है? अंग्रेजी क्या है मेरे लिए और हिंदी क्या है मेरे लिए, या मेरी मातृभाषा क्या है मेरे लिए? अंग्रेजी मेरा हुनर है, मेरी भाषा नहीं है। और हुनर में मैं बहुत दक्ष हो सकता हूँ, निष्णात हो सकता हूँ, बहुत अच्छा हो सकता है मेरा हुनर। जैसे कंप्यूटर की लैंग्वेज आप सीखते हैं, ये तो नहीं बोलते मैं कंप्यूटर बोलता हूँ, कंप्यूटर सीख लेते हैं आप। तो इस तरह से भाषा, क्योंकि उसका कारण ये है कि भाषा से आपका रिश्ता माँ जैसा होता है, और माँ की आप चोटी भी खींच देते हैं, माँ से लड़ भी लेते हैं। जिस भाषा से आप लड़ सकें, झगड़ सकें, उसके साथ वो लाइसेंस आपको मिलता है, वो आपकी भाषा होती है। तो इसलिए वो भाषा की जर्नी मेरे लिए रही और बहुत आरंभिक वर्ष जो थे उससे जूझने में निकलते हैं हमारे हमारे देश के बहुत से युवाओं के। और ये मुझे अच्छा लगता है कि वो माहौल आज बदल रहा है। कई बहुत सारा समय हमारे युवाओं का इसमें खर्च हो जाता था कि वो अपनी बात नहीं कह पा रहे थे। उनके पास आइडियाज हैं, लेकिन the problem of, you know, जिसे कहते हैं संप्रेषण, the problem of being able to communicate that and register that in the heads of the other people, वो मचल रहा है। He is restless trying to say but can't say. कैसी कैसी तड़प की स्थिति हमारे देश की रही है, ये समाप्त होनी चाहिए। क्योंकि इफ क्योंकि मुझे लगता है कि भाषा और विचार जो हैं, it's one unitary moment. ऐसा नहीं कि आपने कहा कि ये विचार है इसको अलग कर दे, ये भाषा ये अलग कर दे। जब आप दर्शन कहते हैं तो उसका मतलब फिलॉसफी नहीं है। दर्शन में it's your seeing that is involved. When you philosophize, you can distance yourself from it. There is a degree of separation there. पर दर्शन में आप देख रहे हैं, आप उस मोमेंट का हिस्सा हैं। तो दोनों चाहे एक ही तरफ इंगित कर रहे हों, पर एक नहीं है। सो जो भाषा है, जो शब्द है, वो भाषा का कैप्सूल होता है।
मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इस बात से कि एसएमएस शब्द आ जाए, मैसेजिंग शब्द आ जाए, हिंदी भाषा में आ जाए, हमारे भाषा का पर, लेकिन अगर एसएमएस शब्द संदेश शब्द की हत्या करके आएगा तब मुझे प्रॉब्लम है, क्योंकि जब संदेशे आएंगे तो संदेशे ही आएंगे और उनको आना होगा, और उसमें जो खुशबू है वो भी बचानी। सो जब शब्द मरता है तो उसके साथ संस्कृति भी मरती है, इसलिए शब्दों को बचाना है।
सर, लेकिन एडवर्टाइजिंग की फील्ड तो बहुत ही polished English and you know very aristocratic, और आज के ज़माने में अब ये दौर बदल रहा है, लेकिन जब आपने शुरुआत की थी तब अंग्रेज़ी तो मेरे ख्याल से वो वो मार्कशीट हो गई होगी या वो फिल्टर हो गया होगा जिसमें आपको एडवर्टाइजिंग में एंट्री मिलती होगी। तो how did you break through, because आप जहाँ से आते हैं और आपने जिस तरह से अपने हिंदी शब्दों का प्रयोग किया है, एक मल्टीनेशनल कंपनी कोका कोला को ये समझाया कि ठंडा मतलब कोका कोला, तो ये ये जो आप कोलोकियलिज्म जो हम कहते हैं या जो अपने प्रांत की भाषा को आपने एक मल्टीनेशनल के रंग में रंग दिया, उसमें आपको कैसे आने कैसे दिया इन्होंने?
नहीं <laughs> देखिए, वो एलिट क्लब बन जाता है, सही कह रहे हैं आप। एक तरफ, लेकिन हम लोगों के जो भारतीय लोग हैं ना, बड़े हठी लोग हैं हम लोग, अंदर से मानते नहीं, इसीलिए बैठे हैं यहाँ पे आज भी। तो ठीक है, आप हमको कुछ समय तक नेपथ्य में रख सकते हैं, लेकिन आ जाते हैं हम लोग, क्योंकि बड़े जुझारू हैं, हठी हैं। वो जो कहा कि कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, है ना, कुछ बात तो है, तो वो है अंदर से। और we do not want anybody's mercy, किसी की हमें पिटी नहीं चाहिए, दया नहीं चाहिए। हम तो अपनी वरीयता पर आएंगे, अपनी मेरिट पर आएंगे। और मुझे अंदर से कहीं लगता था कि actually whatever this is, this is a profession of ideas. यहाँ पर ये बात तो आइडियाज़ की ही हो रही है। अगर कुल मिलाकर सवाल इस बात का है कि उसको कैसे समझाएं, तो हो सकता है मुझे स्ट्रगल करना पड़े, समझना पड़े। And then I saw some of my friends who had gone to, you know, कुछ फ्रांस गए थे, कुछ और कंट्रीज़ में काम कर रहे थे, कि कैसे उन्होंने वहाँ पर जाकर भाषाएं सीख ली और वहाँ पर अपनी बात कह सके। देखिए, end of the day the content matters. आप जो कह रहे हैं वो मैटर करता है। बहुत समय तक आप लफाजी से किसी को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। अगर आप तुकबंदी करेंगे, उसे Kavita कुछ समय बाद कहना बंद कर देंगे लोग कि कहता क्या है यार, ये बोलता तो बहुत है, you know, कि बोलता बहुत है मगर बेजुबान है, ऐसा ना हो जाए। <laughs> तो वो कर लेते हैं आप अगर if you have self belief, आत्मविश्वास से कहते हैं, उसके लिए थोड़ा सा वक्त लगाना पड़ता है, जल्दी में नहीं हो सकता कि नहीं मुझे तो कोई नहीं समझ रहा मैं चला जाता हूँ, लेकिन जिद भी होनी चाहिए अंदर से।
तो अगर
और आज के आज के जिस परिवेश में हम बैठे हैं, आप लोग इस तरह के फेस्टिवल कर रहे हैं, आप हमारे पुराने लोगों से पूछिए, जब गुलाम होगा देश तो इस तरह से शायद मिलना भी संभव नहीं होगा उन लोगों के लिए। जब उन लोगों ने सर्वाइव किया तो हम तो करने, हमें तो करना ही चाहिए।
बिल्कुल, क्या बात। तो अगर एडवर्टाइजिंग में अंग्रेज़ी का एक बैरियर हुआ करता था या फिर हिंदी की इतनी एक्सेप्टेंस नहीं थी, तो मैं अब बॉलीवुड पे आऊँगा और जहाँ पर जिस समय लिरिक्स राइटिंग में और बॉलीवुड में आम तौर पे जिस तरह की एक पूरा प्रवाह था उर्दू शब्दों का या कुछ कुछ अंग्रेज़ी शब्दों के अंग्रेज़ी शब्दों का इस्तेमाल किया जाता था, वहाँ पर आपकी कविताएँ और आपके लिरिक्स ने बहुत धूम मचाया है सर। और कुछ ऐसे टॉपिक्स है, I would come to your dedication in songs on the subject of माँ, लेकिन उससे पहले ये भी एक बैरियर रहा ही होगा बॉलीवुड में, जहाँ आपके पास में, आपके साथ में एक गुलजार साहब हैं, एक जावेद साहब हैं और ऑब्वियसली कई सारे अदर इंस्पिरेशंस हैं। In that gamut of people, how did Hindi enter and how did Hindi words enter? और uh, लज्जा फिल्म के बारे में और उसके बारे में मैं कुछ लोगों से आप एनलाइटन कीजिए।
जी बिल्कुल, मेरा आ, मुझे बिल्कुल इस बात का एहसास नहीं था या ऐसा नहीं लगता था मुझे कि मेरी जो आ, शब्द संपदा है, जो मेरा जो एक्सपोजर है, मेरी जो वोकेबुलरी है, जिस तरह से मैं, मेरा जो वाक्य विन्यास है, जिस तरह से मैं लिखता हूँ, उसके टेकर्स फिल्मों में होंगे। मुझे ऐसा बिल्कुल, because मैंने ऑर्गन्स की कमी बात की है, दिल जिगर गुर्दे वगैरह की, तो तो generally I feel my upbringing was mostly on Hindi literature, poetry और रीजनल लिटरेचर जो मुझे ट्रांसलेशन में पढ़ने को मिलता था। तो वो फिल्मी गीत, एक्चुअली मैं तो ऐसे परिवार से आता हूँ कि मेरे माता पिता दोनों शास्त्रीय संगीत, God bless them, they are no more, but वो दोनों क्लासिकल music के एक्सपोनेंट्स थे, विशारद थे दोनों, और घर में तो फिल्मी संगीत को एक तरह से वर्जित ही था, तो मुझे तो फिल्मी गानों पर मेरी खुराक थी नहीं वो। तो मुझे नहीं लगता था कि जिस तरह से मैं लिखता हूँ वो कोई टेकर्स होंगे उसके, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अगर ऑनेस्टली खुद को एक्सप्रेस करते हैं तो टेकर्स भी मिल जाते हैं आपको। आपको लगता है कि मेरी तरह सोचने वाले और भी हैं, मेरी इस एक्चुअली स्वयं पर विश्वास कीजिए और सेल्फ एक्सप्रेशन में चलिए। आपको अगर आप ऑनेस्टली अपनी बात ईमानदारी से कह रहे हैं तो कोई ना कोई आपसे जुड़ना शुरू हो जाता है। और आज तो सोशल मीडिया का युग है, people are very sure of themselves. हालांकि मुझे एक तकलीफ़ है कि पहले हम एक ख़त लिखते थे, पत्र लिखते थे, शाम को आपने लिखा, अभी आपने पोस्ट नहीं किया है, अगले दिन सुबह आपने पढ़ा, क्या बकवास लिखा मैंने, फाड़ के फेंक दिया। आज तो सीधे मैसेज पे लिखता है वो, अब तो चला गया भाई, अब तो निकल गया तीर। तो जो एक जिसे कहते हैं कॉन्टेम्पलेट करना, वो, वो कम हुआ है, हुआ है। Coming back to your question कि भाई आपको टेकर्स कैसे मिले, मिल गए। Only thing I had was that self belief था। मुझे लगता था मेरे पास कुछ कहने को ऑथेंटिक है, अपनी एक आवाज़ है मेरे पास, बस उसी को पकड़ के उसकी उंगली थाम के चलता रहा। I had nobody I knew in film industry, I had nobody I knew in the corporate world. मैं तो उत्तराखंड के गांव से निकली वो नदी हूँ, जाकर समंदर में मुंबई में मिल गया।
ये, ये ग्रास रूट की स्ट्रेंथ है। और जब आप
आपने कभी नदी के किनारे पड़े वो पत्थर देखे होंगे, नदियों में आप जाते हैं, बड़े आपको गोलमोल बड़े प्यारे से दिखते हैं, उनको कौन तराशता है बताइए आप? ठोकरें तराशती हैं उनको, लुढ़कते हैं वो, टकराते हैं वो, और युगों युगों से लुढ़क करके नदी के किनारे पड़े होते हैं। आपको लगता है किसने तराशा है? जीवन ने उसे तराशा है। मुझे भी वैसे ही जीवन ने तराशा।
अ, रंग दे बसंती में जो गाना है लुका छुपी, माँ पे डेडिकेटेड है।
जी।
अभी कुछ समय पहले 21 दिसंबर को तारे ज़मीन पर फिल्म को 20 साल हुए शायद, और मुझे याद है मैं वो फिल्म पीवीआर जुहू में देखने गया था, और मैं तब मेरे परिवार से अलग रहता था, अ, बॉम्बे में।
जी।
वो फिल्म देख के बाहर निकला, फिर से टिकट लिया और वो फिल्म देखने गया, सिर्फ और सिर्फ उस गाने के लिए कि मैं कभी बतलाता नहीं। सर, ये जो इंस्पिरेशन है, अ, मैं तो अगर, अ, पूरी एक शाम आपने माँ पे जो कविताएं लिखी उस पर पूरी निकाल सकता हूँ सर, तो अभी तो सिर्फ दो एग्जाम्पल ले रहा हूँ, लेकिन I would like to know what, what comes within you जब आप ऐसी कविताएं जो हृदय को स्पर्श करती है, बीस-बीस सालों तक हमारे जहन में रहती हैं, उसके पीछे क्या इंस्पिरेशन है? आपकी अपब्रिंगिंग में कोई ऐसी बात है? अ, अ, मुझे ये भी पता है कि आपके माता-पिता, अ, उनकी आखिरी सांस तक आपके साथ रहते थे, आप उनके साथ में रहते थे, rather I would like to keep it that way. अ, तो हम उसके बारे में कुछ जानना चाहेंगे, आपके लिरिक्स ऑन माँ।
देखिए, माँ के ऋण से तो कभी आप उऋण हो नहीं सकते। और ये एक ऐसा रिश्ता है जो सिखाया नहीं जाता है, स्वतः स्फूर्त है। और प्रकृति ही शायद उसका संचालन कहीं करती है। तो मुझे याद है कि तारे ज़मीं पर जब गीत लिखने की बात आई थी तो सीन तो यही था कि बच्चे को हॉस्टल में छोड़ा है। तो जनरली या वहाँ पे हम लोग जब फ़िल्मों में स्क्रिप्ट होती है तो उसमें जहाँ गाना आना होता है वहाँ पे लिखा होता है सेपरेशन सॉन्ग। तो अब सेपरेशन सॉन्ग तो कुछ भी हो सकता है कि जुदा हो के तुझसे कहाँ जाऊँगा मैं, बिखर जाऊँगा मैं, बिछड़ जाऊँगा मैं, ऐसे भी हो सकता है। एंड मैं जब भी लिखूँ कुछ तो मुझे लगे कि नहीं, ऐसा छू नहीं रही बात। तो मुझे याद आया कि जब मैं छोटा था, मेरी मदर एक टीचर थी और वो टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए गई थी। उस वक्त मैं छोटा था और अकेला मुझे महसूस हुआ था। मैंने कहा जो मुझे उस समय लगा था वही मैं लिखता हूँ। और मुझे लगा था कि मैं कभी बतलाता नहीं पर अंधेरे से डरता हूँ मैं माँ। ये मैंने पहली लाइन लिखी। यूँ तो मैं दिखलाता नहीं, तेरी परवाह करता हूँ मैं माँ, तुझे सब है पता है ना माँ। अब इसका एक अंतरा है जिसके ऊपर मुझे बहुत ख़त पिताओं के आए। मैं आपको ये बताऊंगा, ये अगर मिल जाए मुझे। हाँ, तो यह है कि इसमें एक अंतरा है। जब भी कभी पापा मुझे जो जोर से झूला झुलाते हैं माँ, मेरी नज़र ढूंढे तुझे, सोचूं यही तू आके थामेगी माँ। उनसे मैं ये कहता नहीं पर सहम जाता हूँ माँ, चेहरे पे आने देता नहीं, दिल ही दिल में घबराता हूँ माँ, तुझे सब है पता है न माँ, तुझे सब है पता मेरी माँ।
अब मैंने ये लिखा तो मुझे बहुत पिताओं के खत आए कि हम इतने बुरे नहीं होते भाई। तो मैंने कहा इसको एक बार एग्जामिन करना चाहिए इस थॉट को कि क्या मैं थोड़ा पार्शियलिटी की है। मैं तो हमेशा पार्शियल रहूँगा मदर के लिए, ये तो मैं आपसे अभी भी कह रहा हूँ। और लेकिन न्याय तो करना है पिता के साथ। तो मैंने इसको एक्सप्लोर किया है, ये गाना नहीं है, एक्सप्लोर किया मैंने। माँ की तारीफ करते करते पता नहीं कब मैं पिता के विरुद्ध हो गया। माँ की तारीफ करते करते पता नहीं कब मैं पिता के विरुद्ध हो गया। पिता के विरुद्ध मैंने कभी कुछ नहीं कहा, पर माँ की तारीफ में पिता के प्रति नाराजगी स्वतः ही आ जाती है। क्या पिता का दोष पिता होना है, या पुरुष होना, या समर्थ होना? मैं पिता के सामने ढीठ हूं, मां के सामने शैतान। मैं पिता के सामने ढीठ हूं, मां के सामने शैतान। मैं पिता के सामने चट्टान हूं, मां के सामने नदी। मैं मां के लिए छुप जाता हूं और पिता से छुपता हूं। मैं मां के लिए छुप जाता हूं और पिता से छुपता हूं। मैं मां के सामने प्रश्न की गोलाई हूं और पिता के सामने उत्तर की नोक। मैं पाक मां के सामने प्रश्न की गोलाई हूं और पिता के सामने उत्तर की नोक। मैं मां की गोद में समा जाता हूं और पिता की गोद में तन कर बैठता हूं। मां के अचार के बोयाम अगर धूप से जुदा होते हैं तो मैं उन्हें धूप में सरका देता हूं, पर पिता की फाइलों से गिरते कागजों पर मुझे कभी तरस नहीं आया। मैंने कई बार सोचा है पिता से लंबा होने के बारे में, पर मां से अपनी लंबाई कभी नहीं नापी। मैंने मां के बाल भी खींचे हैं कई बार, झुंझलाकर चीखा हूं मां पर, पटके हैं पैर, पर पिता के सामने खुद को नाप तोल कर पेश किया है। क्या मैं विद्रोह करता रहा हूं पिता की सत्ता के खिलाफ? क्या मां का प्रजा होना उसे मेरे करीब लाता है? क्या मैं ऐसा ही करता अगर मां की सत्ता होती या उसकी शक्ति सामने खड़ी होती और मैं फाइलों के कागज समेट रहा होता? एक ये पॉन्डरिंग था, ये थॉट था कि इसको किस तरह से एक्सप्लोर किया जाए कि ऐसा ना लगे कि मैंने सोचा नहीं और लगातार माँ को मैं thanks करता रहता हूँ। पर ये एक ताना बाना है जीवन का। देखिए, माता पिता दोनों एक अमूल्य निधि हैं, चेरिश करना चाहिए। And I can tell you after losing my parents that जब तक हैं प्रणाम कीजिए, आशीर्वाद दीजिए।
सर, एडवर्टाइजिंग प्रोफेशन में हिंदी, उसके बाद में हमने लिरिक्स की बात की और आपके इतने सारे फैसेट्स हैं। I would like to also, uh, draw audience's attention towards your screen writing. तो एडवर्टाइजिंग में क्या होता है कि जितनी छोटी स्क्रिप्ट, जितना कम बोलें उतना वो इफेक्टिव हो सकता है। स्क्रीन राइटिंग में सब कुछ बहुत लेंदी होता है। तो जब आप भाग मिल्खा भाग लिख रहे थे उस समय क्या प्रोसेस रही, क्या आपने वो चैलेंज फेस की, how could you actually dive out of advertising, get into films and again go back to lyrics, and ये जो मल्टीपल हैट्स है, जो मल्टीपल फैसेट्स है, क्या उसकी असर जब आप भाग मिल्खा भाग लिख रहे थे तब हो रही थी, कुछ स्ट्रगल या कुछ ऐसी?
नहीं, I could identify with, uh, Milkha ji quite well. I रो, मैं ढाई साल तक उस पिक्चर को लिखता रहा।
ओहो।
I used to go and spend time with him in Chandigarh. What I identified the most, मैंने ज़्यादा फिल्में नहीं लिखी हैं, कम लिखी हैं, और जब मुझे लगता है तो मैं कलम उठाता हूँ। मुझे लगा कि जो उनकी जर्नी थी, एक जिस तरह से मैंने उनको समाप्त जो किया था कि मैंने मिल्खा जी से कहा कि मुझे लगता है आप अपने अतीत से भाग रहे थे और आप भागते भागते धावक बन गए, लेकिन आप भाग अपने अतीत से रहे थे। इसीलिए if you have seen the film, the last scene is that he goes and encounters his past. That's a courage he gathers to go back to Pakistan, to the place where he lost everything, and वहाँ जाकर वो दौड़ते हैं। चाहे वो उनकी ज़िंदगी की बहुत बड़ी महत्वपूर्ण रेस नहीं थी, उस हिसाब से कोई ओलंपिक नहीं था या कोई ऐसा बहुत बड़ा आयोजन नहीं था, लेकिन going back to face your demons वो बहुत महत्वपूर्ण था। तो मुझे कहीं एक साम्य दिखाई दिया कि जो एक जर्नी जिस पर मैं भी हूँ, आप में से कई लोग होंगे, और जो, अम, प्रिविलेज नहीं होते हैं जीवन में, उनके जो स्ट्रगल्स होते हैं वो किसी ना किसी रूप में, देखिए मिल्खा पिक्चर इसलिए चली क्योंकि somewhere people identified with the struggle. कई लोगों ने मुझसे कहा कि आपके, मैं जब न्यूयॉर्क वगैरह में जाता था, सब कभी क्या आजकल कर रहे हैं, तो मैं बताता था एक फिल्म में लिख रहा हूँ, ऐसे हैं, तो what was his achievement, कि एक्चुअली वो फोर्थ आए थे, ऐसा नहीं था कि उनको मेडल मिला था, लेकिन उनकी जो जर्नी है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है मेडल से ज़्यादा, वो इंस्पायरिंग है उनकी जर्नी। और उससे हमारे देश के बहुत सारे, अ, यंग लोग हैं, बच्चे हैं जो इंस्पिरेशन पा सकते हैं। और आज तो भारत एक ऐसे टिल्टिंग पॉइंट पर है जहाँ पर स-, जो आत्मविश्वास है, सेल्फ कॉन्फिडेंस है, मैं कर सकता हूँ का भाव है। कई बार लोगों को लगता है कि क्या we are over doing that. No, we are not over doing that. Actually we are doing correction.
हम लोग we are over correcting it and we need to over correct it, that's the confidence we require. तो वहाँ से कहीं वो निकला था and that is the reason I could probably you know weave it in into that. And मेरे लिए वो संघर्ष की फिल्म थी, मेरे लिए वो अचीवमेंट की फिल्म नहीं थी।
सर, मैंने चार फिल्में बनाई हैं और सी बी एफ सी के साथ में मेरा आ, नाता तो रहा ही है, क्योंकि आप फिल्म जब रिलीज़ करना चाहते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट चाहिए। और कई लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि it is a censor board, and I find that word very negative.
आपके चेहरे पर दर्द दिख रहा है, मैं आपको दर्द की
नहीं है सर, मुझे मुझे यू यू सर्टिफिकेट ही मिला है आज तक और मैं यू वाली फिल्में ही बनाता हूँ। सो आ, आ, नहीं लेकिन <laughs> नहीं लेकिन जो मिसकंसेप्शन, मुझे दर्द उस बात का है कि ये जो मिसकंसेप्शन है उसे सेंसर बोर्ड कहा जाता है, हालाँकि वो फिल्म सर्टिफिकेशन बोर्ड है।
<laughs> आप यू आप यूँ ही बनाते रहे। जी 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 जी
और इतने सालों में जितने मतलब मैंने जितने साल देखे हैं उसमें मैंने ऐसा कभी माहौल नहीं देखा जब कंट्रोवर्सी ना हुई हो। आप सात साल से ऐसी जटिल और ऐसी वल्नरेबल पोजीशन पर हैं, कैसे मैनेज कर रहे हैं सर आप? क्योंकि इस सात साल के दौर में हर तरह की फिल्में आई हैं और ऑडियंस को भी पता है मैं किन तरह की फिल्मों की बात कर रहा हूँ।
जी
हर तरह की फिल्में आई हैं।
जी जी जी
How could you manage? I I think जहाँ मतलब अगर I don't want to leap, but अगर आपके और से अगर आंसर देने की कोशिश भी करूँ तो I think being a creative person as well as being a sensitive responsible person could help, या फिर किस तरह से आपने मैनेज किया उधर से कुछ किससे अगर आप बताना चाहें तो।
नहीं नहीं मैं नहीं, पहले तो it's not something which I will ever desire to do a job. Okay, मैंने कर रहा था क्योंकि आवश्यकता थी और uh, मुझे लगा कि करना चाहिए। क्रिटिसाइज़ करने को तो सब आते हैं, करने को कोई नहीं आता। सो I felt करना चाहिए। <laughs> uh, और I believe in doing and I I thought कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा नहीं हो पाएगा पर कोशिश तो कर सकते हैं। और yes, as a creative person बड़ा मुश्किल होता है, वेंटेज पॉइंट आपका अलग होता है। पर मैं देखिए, एक नदी है, नदी बह रही है, नदी में जो व्यक्ति तैर रहा है उससे पूछिए नदी कैसी है, तो कहेगा नदी बड़ी आक्रामक है, एग्रेसिव है। पर जो उस नदी के तट पर ध्यान लगाने की कोशिश कर रहा है उससे पूछिए नदी कैसी है, तो कहेगा शांत है। नदी एक ही है, एक का साक्षी भाव से देख रहा है और दूसरा उससे जूझ रहा है। उसी सत्य के कई इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं। You just have to change the vantage point.
Now I used to think that with a different vantage point I will be able to see a different reality कि भाई लोग क्यों ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, फिल्म मेकर किस पॉइंट ऑफ व्यू से आ रहा है, वो लोग किस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, ये तो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि वो ये समझ रहे हैं। तो मैंने कोशिश की कि मैं विवादों से ज़्यादा संवाद करूं और कहीं ना कहीं संवाद से सोल्यूशन निकालने का प्रयास अब तक किया है। और it's a difficult job, you have to decide. एक तरफ अगर कोई फिल्म लोगों को बुरी लगती है तो वो कहते हैं कि आपने उसको बैन करना चाहिए था या उसका ये कट काटना चाहिए था, और दूसरी तरफ अगर ऐसा हो जाता है तो फिल्म मेकर कहते हैं देखो अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है। तो एक है बड़ा ट्रिकी जॉब, मुश्किल काम है, संवाद से ही पॉसिबल है। और एंड सेंसिबिलिटीज़ की इवॉल्विंग, लोगों को जो आज स्वीकार्य है वो कल स्वीकार्य नहीं था, जो आज स्वीकार्य है वो शायद कल स्वीकार्य न हो। बदलता है, समाज बदलता है। It's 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 a ever changing, ever evolving society you are dealing with, where sensibilities are evolving. So it's a it's a tough job to do and tough task to do. प्रयास ये रहता है कि बातचीत के माध्यम से सोल्यूशन निकले।
आपने संवाद की बात की सर, दिल्ली सिक्स का एक गाना है रहना तू, उसमें एक लाइन है, हाथ चाल हाथ थाम चलना हो तो दोनों के दाएं हाथ संग कैसे, एक दाया होगा एक बाया होगा।
जी जी जी। तो दोनों के दाएं हाथ संग, एक दायां होगा।
There is always going to be संवाद में एक यिन यैन।
रहना तू है जैसा तू, थोड़ा सा दर्द तू, थोड़ा सुकून, थोड़ा सा रेशम तू हमदम, थोड़ा सा खुरदुरा, कभी तो लड़ जाए या अड़ जाए या खुशबू से भरा, तुझे बदलना ना चाहूं रत्ती भर भी सनम, मिला सजावट मिलावट न ज्यादा ना ही कम, तुझे चाहूं जैसा है तू, मुझे तेरी बारिश में भीगना है घुल जाना है, तुझे चाहूं जैसा है तू, मुझे तेरी लपट में जलना राख हो जाना है, रहना तू है जैसा तू, थोड़ा सा दर्द तू, थोड़ा सुकून।
सर तो मेरा मेरा सवाल उसी पे था कि यिन यैन हमेशा रहेगा, एक दाया होगा एक बाया होगा, तब जाके हम संग चल पाएंगे। और अब जिस तरह के लोगों का इंटरप्रिटेशन होता जा रहा है, जिस तरह से हम थोड़े से आ, अगर कोई आगे आ जाता है, जैसे आपने एलिट की बात की, आपने एक शहरी लोगों की बात की, और अगर कोई ग्रास रूट से आदमी आता है तो हम अचानक से विचलित हो जाते हैं, हम थोड़े से इंटॉलरेंट हो जाते हैं, हम वो नहीं सहन कर पाते कि वो अपनी मेरिट पे यहाँ पर आके खड़ा है। इस तरह के अभी का जो समाज है जहाँ पर भारत उधर से उभर के आ रहा है, असली भारत वहाँ से आ रहा है, उस पर मैं आपकी थोड़ी सी राय जानना चाहूँगा, थोड़ी सी टिप्पणी जानना चाहूँगा कि what do you feel, is is debate and discussion not possible in today's time? क्या संवाद पॉसिबल है या नहीं है?
संवाद पॉसिबल क्यों नहीं है? लेकिन we will have to first of all understand that this, ये जो मैं यही Kavita एक देख रहा था, मैंने लिखी थी, अगर मिल जाती है तो। आ, ये बहुत एक्सप्रेशन का युग है, ये बहुत हर चीज़ का एक्सप्रेशन पॉसिबल है आज। तो कहीं मैं देखता हूँ, ये मैंने इस पर एक Kavita लिखी थी जाहिर करके, ये युग कैसा है। एक जस्ट बेयर विद मी। जाहिर होकर जीना होगा, कड़वा सच भी पीना होगा। This is a time where social media है, चीज़ है, कोई अंदर रख नहीं रहा है कि जाहिर होकर जीना होगा, कड़वा सच भी पीना होगा। यह युग है सब कुछ कहने का, प्रत्यक्ष सामने रहने का। यह युग है सब कुछ कहने का, प्रत्यक्ष सामने रहने का, पूरा पूरा साबुत सच्चा, नहीं सत्य अधूरा सहने का। चलो उस कमरे में चलते हैं जहां सुलग रहे हैं अंगारे। चलो उस कमरे में चलते हैं जहां सुलग रहे हैं अंगारे। चलो धूल हटाने चलते हैं पूरे मन से मिलकर सारे। मंशा लेकर बाहर आओ, बारिश है सब धुल जाएगा। मंशा लेकर बाहर आओ, इंटेंट आपका क्लियर होना चाहिए। आप ये कहें कि बातचीत हो सकती है कि नहीं हो सकती है, लेकिन मंशा लेकर बाहर आओ, बारिश है सब चल जाएगा। पहले बताइए आप, इंटेंट आपका है क्या? इंटेंट आपका कुछ है बाहर और बता नहीं रहे आप, और फिर डिस्कशन कर रहे हैं, तो वो डिस्कशन का कोई मतलब नहीं है। चलो उस कमरे में चलते हैं जहां सुलग रहे हैं अंगारे। चलो धूल हटाने चलते हैं पूरे मन से मिलकर सारे। मंशा लेकर बाहर आओ, बारिश है सब धुल जाएगा। हम चाहेंगे तो एक रास्ता इन रास्तों से खुल जाएगा, लेकिन पूरा बहना होगा, लेकिन पूरा बहना होगा, जाहिर होकर जीना होगा, कड़वा सच भी पीना होगा। जो घाव छुपाए जाते हैं वो और गहरे हो जाते हैं।
जो घाव छुपाए जाते हैं वो और गहरे हो जाते हैं। तुम बार बार पट्टी बांधो पर दर्द छलक ही आते हैं। बस अपनी शर्तों पर रिश्ते, बस अपनी शर्तों पर रिश्ते, यूँ कब तक ये चल पाएगा? बस अपना दर्द ही दर्द लगे तो पीड़ा कौन सुनाएगा? बस अपनी शर्तों पर रिश्ते, यूँ कब तक ये चल पाएगा? बस अपना दर्द ही दर्द लगे तो पीड़ा कौन सुनाएगा? जिद छोड़ के हाथ बढ़ाओगे तो उसे सामने पाओगे, जिद छोड़ के हाथ बढ़ाओगे तो उसे सामने पा, पाओगे। जाहिर होकर जीना होगा। तुम्हें हैरत है वो बदल गया, तुम्हें हैरत है वो बदल गया जिससे पहचान पुरानी थी, उसकी तो हर एक धुन तुमको बरसों से याद जबानी थी। ईमानदार होकर सोचो, ईमानदार होकर सोचो, क्या उसका सच जाना तुमने? क्या पूरी पूरी कोशिश की? क्या उसको पहचाना तुमने? शायद आधी पहचान थे तुम, उससे एकदम अनजान थे तुम। ये रातों रात नहीं होता पैदा जज्बात नहीं होता, ये रातों रात नहीं होता पैदा जज्बात नहीं होता। चलो खुद से नजर मिलाते हैं, हर पक्ष सामने लाते हैं, जो उधड़ा है सीना होगा, जाहिर होकर जीना होगा।
क्या खूब sir. Sir, you are heading a big agency, advertising agency, जो विश्व की सबसे बड़ी एडवर्टाइजिंग एजेंसी, और उसमें आप सबसे टॉप की पोजीशन पर हैं। कम से कम मुझे ऐसा लग रहा है कि हज़ार बारह सौ लोग रिपोर्ट कर रहे होंगे आपको या आपका आदेश ले रहे होंगे। ऐसे में देश के लिए जब आप कुछ लिखते हैं, and I would want you to address this because हम एक ऐसी भूमि पे बैठे हैं जहाँ पर बहुत एंटरप्रेन्योर्स हैं, बहुत बिजनेसमैन हैं, लेकिन how do you channelize? Not every business is about profit and not everything is only about profit, rather how do you channelize your work towards the nation? आप किस तरह से अपने काम को, ऑब्वियसली अपना प्रोफेशन है उसको आप संभालते हैं, लेकिन साथ में देश के लिए कंट्रीब्यूशन के लिए समय कैसे निकालते हैं, वो इंटेंट कैसे निकालते हैं, और कितना ज़रूरी है आज की तारीख में आपके बिजनेस में वो इंटेंट होना कि वो देश के ग्रोथ के लिए काम कर सके।
आपको इश्क हुआ है कभी?
सर एक बार हुआ होता तो बताता।
टाइम निकलता था कि नहीं?
हाँ।
है? खिड़की से नीचे देखो तो आप ही खड़े दिखते होंगे, कहाँ से समय आता? जिस चीज़ से प्यार करते हो समय निकल जाता।
Very good.
तो मैं ये कहूँगा, ये मेरा गीत है। देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूँ या ना रहूँ भारत ये रहना चाहिए। देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूँ या ना रहूँ भारत ये रहना चाहिए। सिलसिला ये बाद मेरे यूँ ही चलना चाहिए, मैं रहूँ या ना रहूँ भारत ये रहना चाहिए। मेरी नस नस तार कर दो और बना दो एक सितार, मेरी नस नस तार कर दो और बना दो एक सितार, राग भारत मुझ पे छेड़ो झंझनाओ बार बार। मेरी नस नस तार कर दो और बना दो एक सितार, राग भारत मुझ पे छेड़ो झंझनाओ बार बार। देश से ये प्रेम आँखों से छलकना चाहिए, मैं रहूँ या ना रहूँ भारत ये रहना चाहिए। पीस दो मुझको मिला दो रास्तों में खेत में, पीस दो मुझको मिला दो रास्तों में खेत में, चूरा चूरा बिखरे मेरा पर्वतों में रेत में, अपनी मिट्टी में मेरा अस्तित्व मिलना चाहिए, मैं रहूँ या ना रहूँ भारत ये रहना चाहिए। है मुझे सौगंध भारत भूलूं ना एक क्षण तुझे, रक्त की हर बूंद तेरी है तेरा अर्पण तुझे। युद्ध ये सम्मान का है, मान रहना चाहिए। मैं रहूँ या ना रहूँ भारत ये रहना चाहिए। So if you feel there is something more than you, if you feel there is something, a thought which should stay, you will contribute to it. You will feel हर चीज़ आप पैसे से नहीं तोल सकते। देखिए पैसा आपको कितना कुछ दे सकता है, बहुत कुछ दे सकता है। आपके पास घर नहीं था, घर दे दिया, आपको गाड़ी नहीं थी, गाड़ी दे दी, बच्चों की एजुकेशन दे दी। एक लिमिट आएगी, उसके बाद आपको समझ नहीं आएगा कि मैं पैसे से क्या करूँ। उस समय लोग एनजीओ से जुड़ने की कोशिश करते हैं, प्रामाणिकता खरीदने की कोशिश करते हैं, उद्देश्य खरीदने की कोशिश करते हैं, पर तब उद्देश्य मिलते नहीं। ये बड़ा अजीब सी विडंबना है। तो पहले to begin with, anchor yourself in a truth. आप कहते हैं कंपनियाँ, मैंने तो ऐसी कंपनियाँ नहीं देखी हैं बहुत बड़ी होती हुई जिनका कोई उद्देश्य नहीं होता। कुछ दिनों बाद फिजल आउट हो जाती, बंद हो जाती, नहीं चलती, क्योंकि आने वाली जनरेशन ये सवाल पूछती है कि पिताजी मैं क्यों करूँ।
I did it because I wanted to survive. मैं घर खरीदना चाहता था, इस उद्देश्यों के लिए मैंने कर, वो तो पूरे हो गए। अब आने वाली जनरेशन आपसे पूछ रही है कि what is the raison d'etre, what is the purpose of this, कि मैं क्या, किस वजह से करूं इसको, आगे कैसे ले जाऊं। तो कहीं अगर मूल में अगर, और देखिए ये ह्यूमन गुड जो वर्ड है ये बड़ा फॉरेन वर्ड है। हम लोगों के यहाँ ह्यूमन नहीं, हम लोग सृष्टि की बात करते हैं। इंसान को इतना सुपीरियर नहीं समझता ये देश। इंसान सबसे ऊपर है और इंसान के भोग के लिए बाकी सब कुछ बना है, ये हमारी सोच नहीं रही, कभी भी नहीं रही। इसलिए डेवलपमेंट के बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट की आज आप बात करते हैं। हमारे लिए तो डेवलपमेंट का मतलब ही सस्टेनेबल था। हम लोग सृष्टि से लड़ाई में कभी जूझते ही नहीं थे। हम लोगों ने कभी प्रकृति को अपना शत्रु नहीं समझा। मैं उत्तराखंड में से आता हूं, हम लोग जब नदी को देखते थे तो सम्मान से देखते थे, उसको चुनौती की तरह कभी नहीं देखते थे, क्योंकि वो नदी हमसे कभी छल नहीं करती थी। जब वो नदी शुरू से आखिरी तक नदी रहती थी और वो कभी हमसे छल नहीं करती थी, वो हमको संघर्ष सिखाती थी, लेकिन हमारा दुलार भी करती थी। इसलिए ये जो देश है ये कभी भी कॉन्फ्लिक्ट विद नेचर नहीं रहा है हमारा देश। आप देखेंगे हमारे यहाँ कंपनी जो इंडियन इथॉस जिनके अंदर है वो normally they are not in conflict with nature. जो आज पूरे विश्व में कार्बन फुटप्रिंट और ये सब की बातें हो रही हैं, हमारे देश की संस्कृति में आप जाएं तो मूल रूप से ह्यूमंस को इतना हायर ऑर्डर नहीं दिया गया है। रामायण में आप जाएं तो पशु पक्षियों से बातें हो रही है सब, वो बता रहे हैं कहाँ जाना है। There is a certain harmony you can see, nature की आप इज्जत करते हैं। तो I think somewhere if you go with the ethos of our nation, आप देखोगे बिना पर्पस के कोई कुछ नहीं करेगा। और जो बिजनेस है, जो खासकर आपके शहर में तो बहुत अच्छे अच्छे बिजनेस होते हैं, आने वाले, आने वाली जनरेशन वो ये सवाल ज़रूर पूछेगी कि आप एंकर्ड कहाँ पर हैं। और अगर आप सही जगह एंकर्ड होंगे तो you will live long. आप रहें या ना रहें, वो एंकरिंग, वो थॉट रहेगा आपका।
क्या बात है सर, इसी जगह की बात कर रहे हैं तो हम गुजरात से हैं, दस सालों से गुजरात लिटरेचर फेस्टिवल चला रहे हैं। हमारा main motto, anchor, anchoring factor वो है कि यूथ में गुजराती भाषा का उपयोग बढ़े। मैं खुद एक ऐसा एग्जाम्पल हूँ। I am not a Gujarati, I am born and raised.
पर आप, आपके जैसे लोगों को, फिल्म मेकर्स को बढ़ना चाहिए। देखिए, हम एक और हमारी समस्या है, मुझे लगता है कि जब मैं देखता हूँ गुजराती भाषा में फिल्म बन रही है, यहाँ से फिल्में बन रही है, हम लोग फिल्मों के बारे में बहुत कंप्लेन करते हैं और कहीं हम हमारे इथोस में हमारे बच्चे अगर फिल्म बनाना चाहते हैं, और ये सीरियस बात है कि पिक्चर से इम्पैक्ट तो बहुत होते हैं हम, लेकिन पिक्चर कोई और हमारे लिए बनाकर परोसे ऐसा चाहते हैं। Middle class India thinks that making film is somebody else's job, लेकिन उसके बाद कंप्लेन हम करते हैं कि देखो हमारी संस्कृति के साथ ऐसे किया जा रहा है, हमारे को समझा ही नहीं जा रहा है। भाई कोई और आएगा क्या करने वाला? सो क्या हो गया, एक क्लब ऑफ पीपल बन गया जिन्होंने पिक्चर बनाना शुरू की, वो आपके लिए परोस रहे हैं। भाई अगर आपको घर का खाना क्यों चाहिए आपको? आप बार बार होटल में जा रहे हो, कंप्लेन कर रहे हो घर का खाना दे दे, घर का खाना दे दे, घर में क्यों नहीं खा रहे भाई? So I think people and film makers will have to come from our society, small towns. अगर आप चाहते हैं कि आपके इथोस, आपकी प्रॉब्लम्स, आपकी समस्याएं, आपकी चुनौतियां, आपके सपने फिल्मों में परिलक्षित हों, दिखाई दें, तो हम हमारे बीच से ही उगे हुए लोग चाहिए। पॉटेड प्लांट नहीं चाहिए, आंगन के वृक्ष चाहिए, गमले के पौधे नहीं चाहिए। इसलिए आप जैसे, मैं, मैं समझता हूं कि आप जैसे फिल्म मेकर्स जो हैं उनकी बहुत ज़रूरत है देश को, because we need authentic people.
हाँ, और, और इस ऑथेंटिसिटी के लिए sir, literature, not only film makers की बात अकेली नहीं, कोई भी आर्ट के लिए, कोई भी क्राफ्ट के लिए, कोई भी कला या कसब के लिए लिटरेचर का कितना महत्व है, और आपसे बेहतर इसके बारे में कोई बात नहीं कर सकता।
शुरू शुरू में जब फिल्में बनना शुरू हुई तो क्यों अच्छी अच्छी फिल्में बनी? क्योंकि साहित्य अवेलेबल था। धीरे धीरे साहित्य की कमी होने लगी कि साहित्य पर आधारित काम, साहित्य जो है वो उगता है, वो कॉन्फ्रेंस रूम में, मीटिंग रूम्स में योजनाओं के तहत नहीं निकलता है। साहित्य जमीन से उगता है और वो उसकी एक, जिसे अनुभूत सत्य कहते हैं, first hand truth, tactile, you can touch and feel, वहां से वो निकलता है। इसीलिए साहित्य में खुशबू होती है। उसके ऊपर अगर पिक्चर बनती है तो आपको साफ दिखाई देता है कि ये पिक्चर जो है ये तो बहुत सुंदर फिल्म है, पुरानी बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बनी। लेकिन अगर मार्केट इकोनॉमी के थ्रू अगर आप सोचें भाई अरे भाई फलाने आदमी का डबल रोल डाल दो पिक्चर हिट हो जाएगी, तो वो साहित्य तो नहीं हो सकता।
वो तो किसी और पर्पज से बन रही है। वो तो you are second guessing the mind of people and giving them थोड़ा और मिर्ची डाल दे, आप थोड़ा इसको डालिए, दो रोटी और खाएगा, इस तरह का खाना है ना वो तो।
बिल्कुल।
तो वो चीज़ में ऑथेंटिसिटी मिस कर रही है। तो साहित्य में और फिल्मों के बीच बहुत बड़ा एक रिश्ता था, वो कमज़ोर हुआ है, वो कमज़ोर हुआ है। साहित्य भी कम उत, उसके कंपैरिजन में जितना पहले लिखा जाता था कम लिखा जाता था, लिखा जाने लगा। और कहीं फिल्म इंडस्ट्री को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रिएटिव नर्चरिंग की, इंक्यूबेशन की करनी चाहिए थी, मुझे लगता नहीं वो पूरी तरह से निभाई गई। वो सिर्फ कॉमर्स पे छोड़ दी गई। जब ज़रूरत है तब आप, मैंने भी फिल्में लिखी हैं, जब वो पक के जाती हैं, तैयार हो जाती हैं, तो लेने को, लेने को तैयार हो जाते हैं लोग। लेकिन इन्वेस्टमेंट जो चाहिए इंक्यूबेशन में सोचने के लिए, वो करने को तैयार नहीं। तो ना तो साहित्य मिला और ना आपने उसको नर्चर किया, तो ये दूरी इसकी वजह से it is costing us a lot.
तो आपको लगता है रीडरशिप भी बहुत कम हुई है, साहित्य पढ़ने वाले लोग कम हुए इन सालों में?
जी हाँ, बिल्कुल।
उसका रीज़न क्या हो सकता है?
देखिए, these are times, आज attention span of human race अभी जो है लेटेस्ट आठ सेकेंड रिसर्च के आधार पर, जो कि गोल्ड फिश से एक सेकंड कम है। अब आप सोचिए कि इतना कम अटेंशन स्पैन है तो you quickly move on to वो कि एक देखा इससे ज़्यादा नहीं, बोर मत कर यार, हर आदमी यही कह रहा है बोर मत कर। तो, तो हमें स्नॉकलर्स मिल रहे हैं, सतही ड्राइव डाइवर्स मिल रहे हैं, लेकिन गोताखोर नहीं मिल रहे हैं। तो आज के बच्चों का जो आकाश है इंफॉर्मेशन का, वो हम अपने एज से कंपेयर करें तो कहीं बहुत बड़ा है, लेकिन डेप्थ इन अ सब्जेक्ट कम है, क्योंकि समय उस पर लगाना बोर बोर्डम समझा जाता है, और वो वायरिंग होती जा रही है। Is something we have to worry about कि इतना कम अटेंशन अगर आप रखेंगे तो उससे कई मनोवैज्ञानिक समस्याएं भी पैदा होंगी।
हो रही है। और सर, तो हमारे घरों में कई, हम में से कई लोग माता पिता हैं, मतलब बच्चे हैं घर में, हमारे घरों में साहित्यिक एक प्रवाह आए, उसके लिए क्या हो सकता है, क्या उपाय है, क्या क्या प्रबंध हुआ किया जा सकता है आपके मंतव्य से?
देखिए, मैं तो ये मानता हूँ कि जब अगर फिल्मों फिल्में ही आज का माध्यम है या इवन ये रील्स या छोटी छोटी क्लिप्स ही हैं, तो उसमें भी साहित्य को प्रवेश कर जाना चाहिए। उसको अब ये कोशिश करना कि लोगों को किताब बैठा के पढ़ाएँगे, वो अपनी तरफ चले। मैं ये नहीं कहता कि किताबों का कोई विकल्प है, लेकिन जहाँ जो मिल रहा है उसमें क्या जा रहा है। कि आज हम डाइट की इतनी बात करते हैं, डाइटिशियंस के पास लोग जाते हैं, न्यूट्रिशनिस्ट की बात करते हैं, कहते हैं जो खाओगे वो लगेगा तन को, आपको ये हो जाएगा, इससे एसिडिटी हो जाएगी, फलानी जाएगी। कभी हम ये सोचते हैं कि हमारा मस्तिष्क क्या खा रहा है, मस्तिष्क को किस चीज़ से एसिडिटी होगी, ये विजुअल देख करके क्या दुष्प्रभाव पड़ेगा, ये दो घंटे मैंने अगर इस तरह की फिल्में देखी तो मुझे क्या होगा। वो भी तो खुराक है, वो भी तो न्यूट्रिशन ऑफ माइंड है, उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। और कविता आ सकती है। मैं एक गीत मैंने लिखा था, बहुत कम लोगों को पता है, ये एक, एक फिल्म आई थी फिर मिलेंगे। अब देखिए इसमें साहित्य का पुट आ जाता है, हम वहाँ भी डाल सकते हैं। तो गीत है, खुल के मुस्कुरा ले तू, दर्द को शर्माने दे, बूंदों को धरती पर साज एक बजाने दे, हवाएं कह रही हैं आजा झूले जरा, गगन के गाल को चल जाके छूले जरा। झील एक आदत है, झील एक आदत है, तुझ में ही तो रहती है। झील एक आदत है, तुझ में ही तो रहती है, और नदी शरारत है, तेरे संग बहती है। झील एक आदत है, तुझ में ही तो रहती है, और नदी शरारत है, तेरे संग बहती है। उतार गम के मोजे, उतार गम के मोजे, जमी को गुनगुनाने दे, कंकरों को तलवों में गुदगुदी मचाने दे। हवाएं कह रही हैं आजा झूले जरा, गगन के गाल को चल जाके छूले जरा, खुल के मुस्कुरा ले तू, दर्द को शर्माने दे। तो गीतों में भी साहित्य आ सकता है, तो रील्स में भी साहित्य आ सकता है, तो छोटी-छोटी क्लिप्स में भी आ सकता है। आप ये हम लेमेंट करना बंद कर दें कि ये तो हमारे हाथ से निकल गया, निकलने देंगे नहीं, ये फैसला करना।
हमारी जितनी भी बातचीत हुई, हर एक हर एक कलाकार का अपना एक एक पॉइंट होता है जहाँ वो बार बार जाता है और वापस आता है, वहाँ बार बार जाता है। It's the anchoring point for every artist I believe.
हमारी जितनी भी बात हुई उसमें कई बार आपने नदी का जिक्र किया sir. There is an artist in you is going back to a नदी and coming back and talking to us.
सही कहा, good
आप, आप इसी whatever 45 minutes of conversation, I think you went to Uttarakhand and some nadi of yours for at least 5 times. And that is, I think, the beauty of keeping yourself anchored to your own roots.
नदी और धूप, धूप मुझे, धूप के मकान, तू धूप है झम से बिखर, अ, ये मैं धूप का बहुत प्रयोग करता हूँ और नदी का प्रयोग करता हूँ।
वाह,
ये बचपन आप कैसा दे रहे हैं ना, उसका ये जो बिंब हैं सारे, ये जो इमेजेस हैं, ये आपके अर्ली चाइल्डहुड इमेजेस होती हैं। It's not that actually I have spend a very long time there. मैंने बचपन में समय बिताया, उसके बाद मैं भी जैसे मैं कह रहा था लुढ़कता हुआ कहीं और आ गया, लेकिन कहीं ना कहीं वो एंकरिंग रही है। और जब भी when ever in doubt, Mumbai के, अ, किसी छोटे से कॉन्फ्रेंस रूम में मुझे फटाफट कोई चीज़ लिख कर देनी होती है, आँखें बंद करके उत्तराखंड में उतरता हूँ, धूप आ जाती है बचाने के लिए, नदी बचाने के लिए आ जाती है।
क्या बात,
<laughs> देखिए इस किताब का नाम भी मैंने रखा धूप के सिक्के।
वाह। <laughs>
<laughs> है जी, सनशाइन लेन्स जी।
ऑडियंस में से हम कुछ सवाल इनवाइट कर सकते हैं, लेकिन ये सवाल, अ, आप हो सके उतने छोटे रखिए, प्रिसाइज रखिए। अ, सर, अ, सर की आप तारीफ़ कर सकते हैं, लेकिन सवाल जितना आप करेंगे उतना, अ, ऑडियंस में से हमें और जानने को मिलेगा।
नहीं, अपनी तारीफ भी कीजिए, ऐसी कोई बात
<laughs> नहीं नहीं, वो कई बार सर वो प्रोजेस लिख देते हैं लेकिन सवाल पर नहीं आते, तो इसीलिए।
ऐसा हो तो <laughs> ऐसा हो तो सवाल आप मोबाइल में लिख के रखिए और जब आपके पास माइक आए तो हाँ डायरेक्ट वो सवाल ही पूछिएगा, क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो उसमें। वॉलंटियर्स, यस, वहाँ पे सर के हाथ में मोबाइल है, उन्हें दे दीजिए पहले। सवाल लिख के रखा है, घर से लिख के आए हैं।
Yes sir, yes yes yes, homework करके आए। अ, अच्छा ठीक है, आप उनके बाद में प्लीज़। हाँ,
Yeah, then let him go. Uh, thank you, uh, for all the contribution and entertaining and enriching us with a purpose. Uh, quick two questions, uh, very short and precise. Uh, you have been an impeccable example of excellence, creativity, sensitivity and empathy, which is in Rubaru Masti Ki Pathshala Ma. Uh, when can we see you directing a movie and bringing it to the life? You have already been at a screen play stage. And the second question is, आपने हमको इंस्पायर किया है, हमको ट्रिगर किया है, प्रोवोक किया है।
Uh, what is your own go-to sunshine creation for your inspiration or, uh, getting you recharged?
तो पहले तो यह है कि आप बच्चे को पालते हैं, फिर स्कूल या कॉलेज भेज देते हैं, तो आपको लगता है कि यहाँ पे इसको पढ़ा लेंगे। तो जब तक मुझे लगता है मेरी स्क्रिप्टों को कोई पढ़ा लेगा या संभाल लेगा, तब तक मैं उसको भेजता रहूँगा, और जिस दिन मुझे लगेगा कि ये, ये इसको कोई नहीं संभाल सकता, तो फिर मैं उसको डायरेक्ट करूँगा। तो ये मुझे अपनी बात कहनी है, कहानी कहनी है, बहुत लोगों तक बात पहुँचानी है। आ, कोई किसी ईगो का सवाल नहीं यहाँ पे कि मुझे डायरेक्ट करके सब कुछ कंट्रोल में रख के स्वयं करना है। मुझे लगता है कोई उसको साथ अगर न्याय कर सकता है तो मैं सौंप देता हूँ बच्चे को, जैसे आप स्कूल में सौंप देते हैं कि भाई आपकी कस्टडी में आप सिखाएं, मैंने तो सिखा दिया इसको। That's possible that I will do it when I feel that this subject cannot be done justice to by anybody else but me, so I will do. Uh, sometimes those thoughts cross my mind as well. तो मुझे लगता है कि करूँगा
So some scripts are in mind.
या है, मतलब ऐसे सब्जेक्ट मुझे लगता है शायद कोई इतना रिस्क नहीं लेगा उसको करने की, और यह बहुत ही अतरंगी बात है, तो मुझे लगता है वो। और कई बार ये पर्सनल सब्जेक्ट होते हैं बहुत, वो शायद मैं करूँ। और दूसरा सवाल आपका था कि मैं कहाँ जाता हूँ इंस्पिरेशंस क्या किसी के लिए। मैं ध्यान में जाता हूँ, मैं अपने अंदर झांकता हूँ। बाकी सब तो बाहर है, लेकिन कुछ ऐसा है जो आपके अंदर है, वो यात्रा अंदर से ही शुरू होती है, और उसके लिए मुझे किसी जगह जाने की ज़रूरत नहीं। थोड़ा शांति हो, कोलाहल ना हो, क्योंकि देखिए भाषा के लिए भी सच है, संस्कृति के लिए भी सच है, अपने लिए भी सच है। Is something is called murmurs, फुसफुटाहट है, मर्मर्स, मर्मर्स ऑफ लाइफ। अगर आपको बांसुरी सुननी है तो ढोल के सामने नहीं सुन सकते, उसके लिए थोड़ा दूर जाना पड़ता है, तभी आप बांसुरी सुन पाएंगे, वरना ढोल के स्वर में बांसुरी का स्वर दब जाएगा और आप सुन नहीं पाएंगे। तो जहां जहां मुझे बांसुरी सुनाई देती है वहां वहां जाता हूं।
Yes sir, please quick.
Very quick question. I think इन्होंने काफ़ी सारा पूछ लिया, आपने काफ़ी सारा बता दिया। Uh, एक चीज़, you, you have been into advertising, uh, you know, movies, everything, uh, and that gives you a lot of different things, flavors. What is one thing that you may want to go back and Say, redo if you get a chance. Is there something that you could share?
ये तो बहुत आ, मुश्किल सवाल होता है, बहुत कठिन होता है। और आपको लगता है कि अगर दोबारा करूँगा तो शायद कुछ और करूँगा, ऐसा लगता है आपको, लेकिन मुझे लगता नहीं कि आप जा सकते हैं समय कि मैं वापस जा, मुझे लगता नहीं कि आप जा सकते हैं समय कि मैं वापस जा, मुझे लगता नहीं कि आप जा सकते हैं समय, मुझे लगता नहीं कि आप जा सकते हैं समय, मुझे लगता नहीं कि आप।